जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है फोर्थ फरवरी शुक्रवार, यानी UPSC prelims को अभी चार महीने और एक दिन बाकी है। मुद्दा है डेली Current Affairs में जाने लायक क्या। उससे पहले एक करेक्शन, कल हमने देखा था ये Ramsar wetland sites in India, और उसमें दो नए साइट्स ऐड हुए गुजरात और उत्तर प्रदेश में। तो इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा था thus after this Uttar Pradesh and Khijadiya in Gujarat tally of such sites in India went up to 48। तो हमने पढ़ा था टोटल 48 ऐसी जगह भारत में है। लेकिन प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के ही स्टेटमेंट के हिसाब से सरकार का कहना है there are total 49 sites. तो उस हिसाब से ये जो Current Affairs की मैं एक्सेल और पीडीएफ फाइल बनाता हूँ उसमें मैं करेक्शन कर दूंगा। अब ये करेक्शन है तो मतलब ऐसे तो और भी क-, कितनी गलत चीज़ें हमने पढ़ी होंगी, हो सकता है। ये ऐसी चीज़ है कि कोई हर चीज़ को पढ़ाने से पहले फैक्ट चेक करने बैठे तो वीडियो टाइम पे रिलीज ही नहीं हो सकता। तो अगर कुछ बाद में करेक्शन आए तो देख लेंगे, अदरवाइज भगवान मालिक है। जो प्रीलिम में पास और फेल होना है वो बहुत सारा इधर भी होता है, तो ऐसा नहीं कि कुछ आया और नहीं आया तो उसी से अपना भविष्य तय हो जाएगा। एनीवेज, मुद्दा है Current Affairs में जाने लायक क्या। 2020 में ये लेह लद्दाख, वहाँ पर चीनी सैनिक घुसपैठ कर रहे थे और ये गलवान में क्लैश हुए थे जहाँ भारत के 20 सोल्जर शहीद हुए। चीन कहता है हमारे सिर्फ 4 जवान मरे हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलियन न्यूज़पेपर का कहना है कि चीन के 35 से ज़्यादा जवान मर गए। खैर उसके बाद भी 2021 में इंडिया ने ब्रिक्स जॉइंट स्टेटमेंट में कहा Brazil, Russia, India, China, South Africa की ये बीजिंग में जो Winter Olympics होने वाले हैं फरवरी 2022 में, हम उसका स्वागत करते हैं, सपोर्ट करते हैं। लेकिन चीन वापस बदमाशी पे आ गया है। वो ऐसा कि ओलंपिक टॉर्च बियरर, वो उसकी जो मशाल होता है उसको लेके जो दौड़े और पूरा काम हो, वो किसे दिया गया? एक ऐसे सोल्जर को जो ये गलवान इंसिडेंट में था, उसको चीन सरकार ने कुछ बहादुरी का मेडल दिया था और उसे मशाल, अ, दौ-, दौड़ाएंगे। तो भारत सरकार ने इसका विरोध किया है कि स्पोर्ट्स को स्पोर्ट्स की तरह रहने दीजिए, आप ऐसा ये पॉलिटिकल और मिलिट्री स्टेटमेंट क्यों दे रहे हैं? क्या चीन में और कोई स्पोर्ट्समैन नहीं है जो मशाल लेके दौड़ सके? इसलिए भारत के जो इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिशियल जो चाइना में पोस्टेड हैं उनको इनविटेशन है खेल देखने के लिए आइए ओपनिंग सेरेमनी में, लेकिन बॉयकॉट किया गया है भारत द्वारा। हालांकि इंडिविजुअल इंडियन स्पोर्ट्समैन को शामिल होना हो तो वो कर सकता है। तो भारत से वैसे तो एक ही स्पोर्ट्समैन Beijing Winter Olympics में जा रहा है, आरिफ खान जम्मू कश्मीर से, और वो स्कीइंग करते हैं। इसके अलावा प्रसार भारती, दूरदर्शन ये सब टेलीकास्ट नहीं करेंगे और भारत के अलावा अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया बहुत सारे देशों ने बॉयकॉट किया है, लेकिन पाकिस्तान, रशिया, सऊदी अरब के लीडर्स जा रहे हैं।
So that is one thing. दूसरा एक्सप्लेन सीरीज में है Pakistan China relationship over the years. अब वो लंबी चौड़ी कहानी यहाँ पर लिखी है कि दोस्ती की गाथा उनकी कि कैसे सिक्सटीज़ के ज़माने में पाकिस्तान ने जो खुद कश्मीर का कुछ हिस्सा उसने ऑक्यूपाई किया है, उसमें से कुछ उसने चीन को दे दिया, फिर आपस में न्यूक्लियर कोऑपरेशन किया, चीन वाले उसको लोन में पैसा देते हैं। वो लंबी चौड़ी कहानी बहुत सारा हम पहले ही जानते हैं। सो I have given it, आराम से बाद में पढ़ लेना, नोट्स आपको मिल जाएंगे TELEGRAM चैनल Mrunal ORG। फिर एक समाचार, आईसिस का ओरिजिनल लीडर कौन था? अल बगदादी, उसको तो 2019 में मारा था। फिर एक नया लीडर आया अबू इब्राहिम कुरैशी, और उसको सीरिया में अमेरिकन सोल्जर्स ने मार दिया। लेकिन हम उसका नाम याद रखने नहीं बैठेंगे क्योंकि रूल नंबर 5 एक था tiger James Bond news not important. आगे बढ़ते हैं एथिक्स के समाचार। एथिक्स में एक मुद्दा है कॉर्पोरेट गवर्नेंस, फिर कुछ और भी value system and qualities of a leader, leadership qualities, और एक कोटेशन भी है, प्राइड कम्स बिफोर फॉल, आदमी में पहले घमंड आता है फिर उसकी पतन आता है। अब वो ऐसा कि मार्क जकरबर्ग को लगता था कि मैंने ये फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप ये सब खरीद लिया है और अपनी भगवान है अब, लेकिन ये कल ऐसा हुआ कि फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है मेटा, उसका शेयर प्राइस ये देखो अचानक से इधर गिर गया, करीब 26% गिर गया। ऐसा क्यों हुआ? तो एक तो कारण ये है कि ये आजकल लोग टिकटॉक, टेलीग्राम वगैरह ऐप्स में जा रहे हैं तो फेसबुक की ऐप्स कम यूज़ हो रही है, तो उस हिसाब से एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू में जो पैसा कमाते हो कम हो गया। फेसबुक की इच्छा थी हमें अपना एक crypto currency stable coin launch करूं लिब्रा, लेकिन फ्रांस सरकार ने कहा नहीं इसको नहीं आने देंगे, जिसके चलते यूरोप में वो नहीं आ पाए तो बिजनेस हो ही नहीं पाए। तो फिर अब ये फेसबुक ऐसा कह रहा है कि उसको हम प्रोजेक्ट डीएम कहेंगे या डायम कहेंगे और अलग से बनाने की कोशिश, लेकिन उसमें भी ये फ्रांस यूरोप वगैरह के फाइनेंशियल रेगुलेटर अपोज ही करेंगे उसे। अमेरिका और यूरोप की पार्लियामेंट में सब इंक्वायरी चल रही है कि कैसे इलेक्शन धांधली में, वोटर मैनिपुलेशन में फेसबुक का इस्तेमाल किया जाता है डोनाल्ड ट्रंप वगैरह द्वारा, रशिया द्वारा, और कैसे फेसबुक टैक्स का पैसा नहीं भरता, कुछ टैक्स हेवन में जाके अपनी कंपनियां बना देता है वगैरह वगैरह। एज अ रिजल्ट जो निवेशक हैं उनका मोह भंग हो जाएगा, इन्वेस्टर्स विल फील डिसइल्यूजन्ड। तो वो क्या करेंगे, वो मोह भंग हो गया तो अपने शेयर नुकसानी में भी बेचकर वो भाग रहे हैं, क्योंकि उनको डर लगता है कि रुकेंगे तो ये 26 का 30% और गिर नहीं जाए तो मेरा और नुकसान हो जाए। अब ऐसी स्थिति में आप सोचिए ऑर्डिनरी रिटेल इन्वेस्टर का भी नुकसान होता है। सपोज अमेरिका में किसी ने म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट किया और म्यूचुअल फंड वाला आपका पैसा लेके अलग-अलग कंपनियों के शेयर बॉन्ड में इन्वेस्ट करे, तो ऐसा इनडायरेक्टली भी जो आम निवेशक है उसका नुकसान हो रहा है। तो इन सब में हमको समझना क्या है, एथिक्स पेपर में समझना यह है कि कंपनियों की कॉरपोरेट गवर्नेंस कॉर्पोरेट गवर्नेंस का मतलब क्या है? किसी कंपनी को इस तरह से चलाना कि उसके share holder, employee, raw material supplier, distributor, wholesaler, retailer, customer, वो सब लोगों के हितों की रक्षा हो, तो वो तभी हो सकती है जब कॉर्पोरेट गवर्नेंस अच्छी हो। लेकिन यहाँ पर कॉर्पोरेट गवर्नेंस ठीक नहीं है, इसलिए ये प्रॉब्लम आ रहे हैं। और भी एग्जाम्पल दे सकते हैं इंडियन कंपनियों के भी, जैसे सत्यम का घोटाला, यस बैंक के अंदर जो क्राइसिस हुई। तो कुछ मुद्दे होने चाहिए, वो डिपेंड करता है आपको क्या पूछा है और आपको क्या लिखना है एथिक्स में। एथिक्स में एक और मुद्दा है Environment Ethics. अब उसमें बात क्या है मित्रों, आप जानते हैं जब भी ये कोई हाईवे, डैम, बिजली घर बनाया जा रहा हो और उसमें अगर पेड़ काटने पड़े, जंगल काटना पड़े, तो Compensatory Afforestation, भरपाई के स्वरूप में वो जो ठेकेदार या कंपनी है उसने नए पेड़ लगाने होते हैं। लेकिन पाया गया कि ये आजकल ठेकेदार और कंपनियां सैपलिंग्स, मतलब ऐसा जो छोटा पौधा होता है प्लास्टिक के वो थैली में रखा हो, वो आस पड़ोस के लोगों को दे दे कि तुम लगा देना। एंड it is presume कि ये जो हर एक आदमी को ऐसा कोई स्कूल में जाके या कहीं नेबरहुड में जाके सैपलिंग्स दिए गए हैं तो वो सारे लगाएंगे, अच्छे से देखभाल करेंगे, 20 साल बाद पेड़ लग जाएगा। ऐसा कागज़ पे दिखाकर वो कहते हैं कि जितने हमने जंगल के पेड़ काटे थे उसका Compensatory Afforestation हो चुका है, जो कि असल में कागजी दिखावा, it is not done in reality. दूसरा प्रॉब्लम, ये बहुत सारे कोयले और ऐसा सब खनन सामग्री से भरे हुए ट्रक, ज़रूरत क्या होती है, इस पर अच्छे से प्लास्टिक लगाया जाए, ये सिटी एरिया विलेज के रोड से ना जाए, अलग हाईवे से जाए, ताकि एयर पोल्यूशन ना फैले। लेकिन ये सब बात सबका भी कोई ख्याल नहीं रखा जाता। कई बार नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, वन्य अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में से प्रोजेक्ट जाता हो हाईवे रेलवे का, तो वैसे वो नहीं जा सकता एज पर द रूल्स। लेकिन फिर सरकार बोल देगी this is national importance, strategic significance, राष्ट्रीय और सामरिक स्वरूप से बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसको परमिशन देना जरूरी है, भले वो टाइगर कॉरिडोर या एलिफेंट कॉरिडोर से जाता हो। So these are all the challenge areas in environmental ethics, कि हम एक तरफ डेवलपमेंट भी चाहते हैं लेकिन पर्यावरण का सम्मान नहीं हो रहा है। आगे मुद्दा चलता है पॉलिटी। पॉलिटी और उसमें लेजिस्लेचर और मेंस पेपर 2 में एक प्रश्न कुछ बार रिपीट हुआ है कि संसद में quality of debates is declining, जो चर्चा वाद विवाद होता है वो अच्छी गुणवत्ता का नहीं, शोरगुल होता है, धमाल की जाती है। उसमें हमें कुछ और नए एग्जाम्पल मिले। फॉर एग्जाम्पल, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो क्वेश्चन आवर में अपने प्रश्नकाल में प्रश्न पूछना चाहते हो, तो उसमें कुछ ऐसा आया कि ऑपोजिशन लीडर RajyaSabha में ऐसा कुछ पूछना चाहते थे कि लंदन की एक संस्था है जिसने ये डेमोक्रेसी का कुछ रैंक बनाया था और उसमें इंडिया का रैंक क्यों गिर रहा है, क्या कारण है, ऐसा वो क्वेश्चन आवर में कोई ऑपोजिशन एमपी पूछना चाहते थे। लेकिन सरकार ने राज्यसभा के सेक्रेटेरिएट को बोला कि ये क्वेश्चन को तुम परमिट ही मत करो, ये क्वेश्चन आवर में आना ही नहीं चाहिए, और उस हिसाब से उसको हटा दिया गया है। तो ये सबसे फिर क्या पता चले, जो ऑपोजिशन के एमपी होंगे उन्हें लगेगा कि पार्लियामेंट में तो हम इसकी कोई डिबेट कर नहीं सकते, तो हंगामा करते हैं या बाहर जाके धमाल करते हैं। As a result the quality of debate is declining. फिर ऐसा एक और उदाहरण मित्रों, हर साल की शुरुआत में जो पार्लियामेंट का सेशन हो तब प्रेसिडेंट लोकसभा और राज्यसभा की ज्वाइंट सिटिंग को संबोधित करते हैं कि सरकार ने ये काम किए, ये, ये सब उपलब्धि है, और उसके बाद Motion of Thanks, आभार प्रस्ताव पास किया जाता है। अब उस आभार प्रस्ताव में भी सब चर्चा करनी हो तो ऑपोजिशन पार्टी चाहती थी कि पेगासस स्पाईवेयर और ये कोरोना और वैक्सीन के प्रॉब्लम की भी चर्चा हो, लेकिन राज्यसभा सेक्रेटेरिएट ने वो वाले मुद्दों को भी हटा दिया, मतलब चर्चा ही नहीं हो सके। चर्चा के बाद वोटिंग हो और उसमें वो तो रिजेक्ट हो जाएगा अगर बीजेपी की मेजोरिटी है, लेकिन वोटिंग तक पहुंचने ही नहीं दिया जाए, चर्चा ही नहीं करनी, ऐसा चल रहा है। तो मतलब these are the, uh, reasons जिसके चलते quality of debate is declining in parliament, ऐसा mains में पहले पूछा था। फिर पॉलिटी राइट्स इशू और उसमें रिजर्वेशन, आरक्षण। कुछ साल पहले याद करो हरियाणा में ऐसा कानून बना था कि जितनी ये प्राइवेट कंपनियां हैं उसमें 75% जॉब्स में लोकल लोगों को रिजर्वेशन दिया जाए, लेकिन उसका फिर कंपनियां विरोध कर रही थी कि हमको टैलेंटेड आदमी बाहर से नौकरी पे रखना है, रख नहीं पाएंगे। तो Punjab high court, Punjab and Haryana high court में मामला गया और उन्होंने इस कानून पर स्टे लगा दिया, मतलब ये अभी लागू नहीं होगा, सिवाय के हरियाणा सरकार हाईकोर्ट से उसका स्टे हटवा दे या सुप्रीम कोर्ट जाके उसका स्टे हटवा दे। नक्शे में किधर है, ये रहा हरियाणा, ये है दिल्ली, बाजू में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, देहरादून, उत्तराखंड और राजस्थान। हाँ, तो पड़ोसी देशों में, माफ़ कीजिए राज्यों में उत्तराखंड, उत्तराखंड से एक और समाचार आते हैं, वो polity, election, means paper 2। बात यह है कि उत्तराखंड में भी अभी ये जो विधानसभा चुनाव होंगे तो उसमें अलग-अलग पार्टी उम्मीदवारों को टिकट देंगे। तो बीजेपी और कांग्रेस के 20% तो कैंडिडेट ऐसे हैं कि जो किसी पॉलिटिशियन के बेटे बेटी, जीजा जाला साला जमाई, रिश्तेदार ही हैं। तो इसमें पॉइंट टू रिफ्लेक्ट क्या है? पॉइंट टू रिफ्लेक्ट पहला ये है, <clears throat> अगर कोई प्रतिभावान व्यक्ति सामाजिक कार्य कर रहा है, उसको चुनाव जीतना है, लेकिन चुनाव आप कब जीत सकते हैं? आपको कोई कांग्रेस, बीजेपी, एसपी, बीएसपी जैसे बड़े राजनीतिक पक्ष का टिकट मिले, क्योंकि उससे फायदा क्या है, उसके जितने सारे वर्कर होंगे वो जाके घर घर जाके आपका प्रसार करे, सोशल मीडिया में आपका प्रसार करे। पॉलिटिकल पार्टीज के पास ढेर सारा पैसा होता है तो इलेक्शन कैंपेन में, अ, सब आपका मार्केटिंग किया जा सके। लेकिन अगर आपको टिकट नहीं मिलता और फिर आप कहें मैं तो इंडिपेंडेंट एमएलए के रूप में कंटेस्ट करना चाहता हूँ, तो unless you have lot of money you can not win the election. जिसके चलते मतलब प्रतिभावान लोग पब्लिक लाइफ में, पॉलिटिक्स में आगे बढ़ नहीं सकते, पहली बात। दूसरा, ये उत्तराखंड करीब बना था साल 2000 में, तो 22 साल होने को आए उसके जन्म के, अब तक उसमें 10 बार मुख्यमंत्री बदल चुके हैं, मतलब मुश्किल से 2 साल, कई बार तो उससे भी कम टाइम तक कोई सीएम रहता है। वो भी स्वाभाविक है ऐसा ही होगा, क्योंकि ये भाई भतीजावाद वाले जो सब एमएलए होंगे, एक दूसरे की टांग खिंचाई करें, विधायकों की खरीद बिक्री, horse trading, so it is difficult to imagine the governments can survive for long. बार बार सरकार गिर जाती है, सीएम बदल जाते हैं, तो एज अ रिजल्ट स्टेट में जो डेवलपमेंट होना चाहिए वो हो नहीं पाता। फिर एथिक्स में कुछ और मुद्दे, कोटेशन, लियोनार्डो दा विंची, वो मोनालिसा की पेंटिंग बनाई थी और बहुत सारे आविष्कार भी किए थे। उसने ऐसा कहा कि अगर लोहे का इस्तेमाल नहीं किया जाए तो उस पर जंग लग जाता है, पानी एक जगह पर पड़ा रहे तो मैला हो जाता है, और उसी तरह कोई कामकाज नहीं किया जाए तो दिमाग की शक्ति पर भी जंग लग जाता है। या दूसरे शब्दों में कहे, खाली दिमाग शैतान का घर है। तो खाली दिमाग शैतान का घर है, ये तो आम कहावत है, ऑर्डिनरी प्रोवर्ब। आप कुछ लिख रहे हैं इन द mains तो कुछ और आपने पास वही चीज़ को एलेबरेट करके लिख सके तो हमारे पास ये नए नए एग्जाम्पल आ गए। वो डिपेंड करता है क्या पूछा गया ये depression and other problems during corona. कामकाज में दिमाग लगना चाहिए। 4 महीने बाकी हैं, कुछ लोग स्ट्रेस में आ जाएंगे कि मेरी पढ़ाई नहीं होगी, और उस स्ट्रेस में वो असल में पढ़ेंगे ही नहीं 2 घंटे तक, तो then it is not helping you. आज नहीं तो अगले साल अटेम्प्ट तो देना है, इधर UPSC नहीं तो दूसरी एग्जाम का, तो कुछ पकड़ के टाइम टेबल बनाओ, पढ़ाई करो। चिंता करते रहेंगे तो पढ़ाई कैसे ख़त्म होगी। फिर Economy और उसमें ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में poverty weaker section. Mains paper 1 में भी एक मुद्दा है अर्बनाइजेशन प्रॉब्लम्स, और कुछ बार रिपीट क्वेश्चन भी पूछे हैं कि महिलाओं की क्या समस्या होती है या ये माइग्रेशन के चलते अर्बन एरिया में क्या प्रॉब्लम्स हैं वगैरह। तो वैसे तो हम सब जानते ही हैं, लेकिन फिर भी हमको नए मुद्दे मिलते हैं। ये कुल मिलाकर <clears throat> कितने वर्ड्स हैं, करीब 200 वर्ड्स की ये नोट बन जाती है। कुल मिलाकर इसमें बातें क्या हैं, महिला प्रवासी मजदूर शहर में आएगी तो उसको क्या प्रॉब्लम आएगा। करीना कपूर के बाप दादाओं के पास वो जो राज कपूर वाला थिएटर और स्टूडियो था उसको वो बेचने वाले हैं और उसमें से ढेर सारा पैसा आएगा, और उसमें से स्वाभाविक है करीना कपूर को भी जो भी वारिस के रूप में पैसा मिलना है वो मिलेगा। क्या आप सेम टू सेम चीज़ कह सकते हैं, ये गरीब महिला जो गांव छोड़ के शहर आई है तो उसको अपने मायके से अपने माँ बाप के नाम पर जो खेती बाड़ी की ज़मीन हो, कोई पुश्तैनी मकान हो, वो बिकेगा और इसको पैसा मिल जाएगा, आपको लगता है डिफ़िकल्ट, क्योंकि वो वतन से दूर रहती है, तो उसके जो भी भाई और रिश्तेदार होंगे वो क्या बेच खाएं, इसकी ज़मीन पर वो खेती बाड़ी करते हो तो असल में कितनी पैदावार हुई उसमें से इसको पैसा मिलेगा कि नहीं, डिफ़िकल्ट टू इमेजिन। तो this is the first problem कि जो माइग्रेंट वीमेन वर्कर्स होती हैं तो उनकी जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में उनको सब राइट्स मिलने चाहिए गांव में, वो सब रियल रूप में उनको मिलते नहीं, उनको असल में वो पैसा या जो हक मिलना चाहिए कोई चुरा लेता है, खा जाता है वगैरह। दूसरा, महिला बाल विकास की ढेर सारी योजना चलती है, लेकिन ये माइग्रेंट वीमेन वर्कर्स को या तो पता नहीं होता या उनको एलिजिबल नहीं माना जाता कि तुम्हारा तो राशन कार्ड में इधर नाम नहीं है, तुम्हारा तो परमानेंट एड्रेस नहीं है, so we can not give you this benefit. तीसरा, वो सब झोंपड़ी में रहे तो बीमारी, यौन अपराध, सेक्सुअल हैरेसमेंट, रेप्स, वो सब का जोखिम बढ़ जाता है। उनके बच्चे स्कूल में नियमित हाजिरी नहीं दे पाते क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन, हाईवे, बिल्डिंग, इधर दो दिन काम किया, पाँच दिन उधर काम किया, तो स्कूल अटेंडेंस होती नहीं, तो पढ़ाई भी अच्छी नहीं होती। दूसरा, अगर कोई जॉइंट फैमिली में रहे तो छोटे बच्चों की परवरिश तो दादा दादी भी संभाल लें, और वो महिला अगर कहीं नौकरी पे जा रही है तो उसे प्रॉब्लम ना आए। बट ऐसी जो माइग्रेंट वीमेन वर्कर हैं तो उनको घर में भी बच्चे को संभालना है और काम पे भी जाना है, तो इसके लिए वो क्या करेगी, जो भी मकान कंस्ट्रक्शन हो रहा है, हाईवे बिल्डिंग हो रहा है, वहाँ पर अपने बच्चे को भी लेके जाती है। फिर वो कुछ सामान गिर गया, बोरवेल में बच्चा गिर गया, या क्योंकि कंस्ट्रक्शन साइट पे तो कितनी गंदगी धूल मैल होती है तो बच्चा बीमार भी हो जाए, तो इन्फेंट मोर्टालिटी के बहुत सारे कारणों में ये भी है। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं जो आप नहीं जानते, लेकिन अपने पास 200 वर्ड्स की वोकेबलरी और आर्टिकुलेशन स्किल की we can handle this for mains paper one, urbanisation problem remedies, paper two में भी पॉलिसीज रिलेटेड टू वीमेन वगैरह में बोल सकते हैं। फिर क्या चल रहा है, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी के बारे में कॉलम, अब वो तो मैं मंगलवार को जो फ्री लेक्चर सीरीज शुरू कर रहा हूँ विन ट्वेंटी टू, उसमें आराम से देखेंगे। फिर Budget अच्छा है या बुरा, उसकी 500 जात की कॉलम हम पढ़ने नहीं बैठेंगे, जाने लायक चीज़ें हमने दो दिन पहले देख ली। फिर ये यूपी क्रिकेट बोर्ड में नेपोटिज्म चल रहा है, तो वो तो नेपोटिज्म के जनरल मुद्दे हमारे पास काफ़ी है। आईडीबीआई बैंक, उसमें एलआईसी की 49% और सरकार की 45% शेयर होल्डिंग है। अब ये लोग सोच रहे हैं किसी और को सब बेच देंगे, तो बेचने दो, फिर देखते हैं। Budget में काम किया गया rationalisation of centrally sponsored schemes, केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाएं उसको थोड़ा और न्यायोचित तर्कसंगत किया जाए। मतलब अभी 130 से ज़्यादा स्कीम चल रही थी, उसको कम करके 65 किया गया है लेटेस्ट Budget में। वो कैसे किया, मिलते जुलते ऑब्जेक्टिव की ढेर सारी योजनाओं को उन्होंने बंद करवा दिया। जैसे dairying through cooperative, national dairy plan two, national dairy plan, तीन अलग अलग थी तो बंद कर दिया तीन को। उसके अलावा मतलब एनिमल हस्बेंड्री की एक आध जो वाइट रेवोल्यूशन या कुछ चल रहा हो उसमें पैसा डाल देंगे। उसी तरह महिला बाल विकास मंत्रालय 19 अलग अलग स्कीम चला रहा था, उसको चार में कॉम्प्रेस कर दिया, माफ़ कीजिए तीन में कॉम्प्रेस कर दिया। मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0, मतलब सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 वो एक योजना है। ये सारी योजनाएं क्या है हम लोग फ्री में पढ़ेंगे विन 22 सीरीज पिलर 6 में। ऐसा ही और सब जगह किया गया। तो इससे फ़ायदा क्या है, मॉनिटरिंग अच्छे से हो पाए और ये मिलते जुलते ऑब्जेक्टिव पर मल्टीपल स्कीम्स चल रही हो तो डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट, प्रयत्नों का व्यर्थ दोहराव होता है, तो जिसके चलते सब्सिडी और बिगड़ती है और सरकार का घाटा भी बढ़ता है, तो वो बोझ सब कम हो जाए। उसके अलावा आज कुछ चर्चा है श्योरिटी बॉन्ड में हमको क्या प्रॉब्लम है और क्या अच्छा है। भाई श्योरिटी बॉन्ड हम पहले भी तीन चार बार देख चुके हैं, अभी वो रोज़ 500 बार उसका लिखेगा तो 500 बार हम पढ़ने नहीं बैठ सकते। एंड लास्टली बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है तो भारत के इन्वेस्टर पर क्या असर, वो एकदम बारीक बारीक शेयर मार्केट की सब चीज़ जानने में कुछ फ़ायदा नहीं। तो ये था आज का newspaper. See you next time.